जंगल और जनकपुर इस वीडियो के माध्यम से आप शुद्ध उचारण और सही वरतनी सीखेंगे ध्यान से सुनियेगा ध्यान से देखियेगा राजमहल से निकल कर महरशी विश्वामित्र सर्यू नदी की और बढ़े दोनों राजगुमार साथ थे उन्हें नदी पार करनी थी आश्रम पहुँचने के लिए विश्वामित्र ने आयोध्या के निकट नदी पार नहीं की दूर तक सर्यू के किनारे किनारे चलते रहे दक जब कुछ दृष्टी से ओजहल हो गया। जब करवाहे लौट रहे थे गायों के पैर से उठती धूल में आधे छिपे हुए। मुहाथ धोकर लोटे महरशी के निकट आकर बैठे विश्वामित्र ने दोनों भाईयों को बला अतिबला नाम की विद्याईं सिखाई रात में वे लोग वहीं सोए तिनकों और पत्तों का बिस्तर बना कर नींद आने तक महरशी उनसे बात करते रहे। सुबह हुई यात्रा फिर शुरू हुई मारग वही था सर्यू नदी के किनारे किनारे। चलते चलते वे एक ऐसी जगह पहुँचे जहां दो नदियां आपस में मिलती थी। उस संगम की दूसरी नदी गंगा थी। महरशी अब भी आगे चल रहे थे। लेकिन एक अंतर आ गया था। राम लक्षमन अब दूरी बना कर नहीं चलते थे। महरशी के ठीक पीछे थे ताकि उनकी बातें ध्यान से सुन सकें। रास्ते में पढ़ने वाले आश्रमों के बारे में वहां के लोगों के बारे में वरिक्षों वरस्पतियों के संबंध में स्थानी इतिहास उसमें शामिल होता था। आगे की यात्रा कठिन थी जंगलों से होकर। उस से पहले उन् नाव से गंगा पार की नदी पार जंगल था घना दुर्गम सूरज की किरने धरती तक नहीं पहुँचती थी इतना घना वह डरावना भी था हर ओर से जहिंगुरों की आवाज जानवरों की दाहार करकश ध्वनिया राम और लक्षमन को आश्वस्त करते हुए महर्शी ने कहा ये जानवर और वनस्पतियां जंगल की शोभा हैं इनसे कोई डर नहीं है असली खत्रा राक्शसी तालका से है वह यहीं रहती है तुम्हें वह खत्रा हमेशा के लिए मिटा देना है तालका के डर से कोई उस वन में नहीं आता था जो भी आता तालका उसे मार डालती अचानक आक्रमन कर देती उसका डर इतना था कि उस सुन्दरवन का नाम तालका वन पड़ गया था राम ने महर्शी की आग्या मान ली धनुष पर प्रत्यंचा चड़ाई और उसे एक बार खींच कर छोड़ा इतना तालका को क्रोधित करने के लिए बहुत था तंकार सुनते ही क्रोध से ब्लिबलाई तालका गरजती हुई राम की और दोड़ी दो बालकों को देखकर उसका क्रोध और भड़क उठा जंगल में जैसे तूफान आ गया विशाल काय पेड कांप उठे पत्ते तूटकर इधर उधर उड़ने लगे धूल का घना बादल चा गया उसमें कुछ दिखाई नहीं पड़ता था फिर ताड़का ने पत्थर बरसाने शुरू कर दिये राम ने उस पर बाण चलाए लक्षमन ने भी निशाना साधा ताड़का बाणों से घिर गई राम का एक बाण उसके रिदे में लगा वह गिर पड़ी फिर नहीं उठ पाई विश्वा मित्र बहुत प्रसन्न हुए उन्होंने राम को गले लगा लिया उन्होंने दोनों राजकुमारों को सौत अलह के नए अस्त्र शस्त्र दिये उनका प्रयोग करने की विधिबत आई उनका महत्व समझाया महर्शी का आश्रम वहां से अधिक दूर नहीं था लेकिन तब तक रात हो चली थी विश्वा मित्र ने वह दूरी अगले दिन तै करने का निन्ने लिया तालका मर चुकी थी उसका भै नहीं था तीनों ने रात वही बिताई तालका वन में जो अब पूरी तरह भैमुक्त था सुभ जंगल बदला हुआ था अब वह तालका वन नहीं था क्योंके तालका नहीं थी बयानक आवाजें गायब हो चुकी थी पत्तों से गुजरती हवा थी उसकी सरसराहट का संगीत था चिडियों की चहचाहा हट थी शांति थी तस्वीर बदल गई थी सिध्धाश्रम का अंतिम पड़ाओ था महर्श का आश्रम रास्ता छोटा भी था मनोहारी भी प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लेते तीनों लोग जल्दी ही आश्रम पहुँच गए आश्रम वासियों ने उनकी अग्वानी की अभिननदन किया उनकी प्रसनता दुगुनी हो गई थी महर्शी विश्वा मित्र के आश्रम लोटने की खुशी राम लक्षमन के आगमन का सुक विश्वा मित्र यग्ग की तैयारियों में लग गए अनुष्ठान प्रारंब हुआ आश्रम की रक्षा की जिम्मिदारी राम लक्षमन को सौपकर महर्श आश्वास्त थे अनुष्ठान अपने अंतिम चरण में था पूरा होने वाला था कुछ ही दिनों में पांच दिन तक सब ठीक ठाक चलता रहा शांति से निर्विग्न लगता था कि राजगुमारों की उपस्थिती ने ही राक्षासों को भगा दिया है राम और लक्षमन ने यग्ग पूरा होने तक न सोने का निर्णा किया वे लगातार जागते रहे चौकस रहे कमर में तलवार पीठ पर तूनीर हाथ में धनुष प्रत्यंचा चड़ी हुई हर स्थिती के लिए तयार अनुष्ठान का अंतिम दिन अचानक भयानक आवाजों से आस्मान भर गया सुबाहु और मारीच ने राक्षासों के दल बल के साथ आश्रम पर धावा बोल दिया मारीच क्रोधित था यग्य के अलावा भी इस बात से कि राम लक्षमन ने उसकी मा को मारा था तालका को राम ने राक्षासों का हमला होते ही कारवाई की धनुष उठाया और मारीच को निशाना बनाया मारीच बान लगते ही मुर्चित हो गया बान के वेग से बहुत दूर जाकर गिरा समुद्र के किनारे वह मरा नहीं जब होश आया तो उठकर दक्षन दिशा की और भाग गया राम का दूसरा बान सुबाहू को लगा उसके प्राण वही निकल गए सुबाहू के मरने पर राक्षस सेना में भगदल मच गई वे चीखते चिलाते भागे कुछ लक्षमन के बाड़ों का शिकार हुए और ने जान बचा कर भाग खड़े हुए महर्शी विश्वामित्र का अनुष्ठान संपन हुआ राम ने महर्शी को प्रणाम करते हुए पूछा अब हमारे लिए क्या आज्या है मुनिवर महर्शी ने राम को गले लगाया कहा हम लोग यहां से मिधिला जाएंगे महराज जनक के यहां विदेहराज के दर्बार में मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों मेरे साथ चलो उनके आयोजन में हिस्सा लेने महराज के पास एक अदभुत शिव धनोश है तुम भी उसे देखो राम और लक्षमन अगली यात्रा को लेकर उत्साहित थे नए स्थान देखने और जानने का अवसर सौन नदी पार कर विश्वामित्र मिथिला की सीमा के पास पहुँचे अपने शिश्चियों और राजगुमारों के साथ वे गौतम रिशी के आश्रम से होते हुए नगर में पहुँचे राजा जनक ने महल से बाहर आकर विश्वामित्र का स्वागत किया तभी उनकी द्रिष्टी राजगुमारों पर पड़ी विदेहराज चकित रहे गए वे स्वयम को रोक नहीं पाए महर्शी से पूछा ये सुन्दर राजगुमार कौन है मैं इनके आकरशन से खिंचता जा रहा हूँ ये राम और लक्षमन है महराज दशरत के पुत्र मैं इन्हें अपने साथ लाया हूँ आपका अदभुत धनोष दिखाने विदेहराज ने महर्शी उनके शिशियों और राजगुमारों के ठहरने की व्यवस्था की एक सुन्दर उद्यान में अगले दिन सभी आमंत्रित लोग रिशे, मुने और राजगुमार यग्यशाला में उपस्थित हुए वहां महर्शी ने फिर धनोष का उलेख किया महराज जनक ने अपने अनुचरों को आग्या दी शिव धनोष को यग्यशाला में लाया जाए शिव धनोष सचमुच विशाल था लोहे की पेटी में रखा हुआ था पेटी में पहिये लगे हुए थे आठ पहिये उसे उठाना लगभग असंभव था पहियों के सहारे खिसका कर उसे एक से दूसरी जगह ले जाया जाता था अनुचर मुश्किल से उसे खिंचते हुए यग्यशाला में ले आए धनुश देखते ही विदेहराज एक पल के लिए उदास हो गए उन्होंने कहा मुनिवर मैंने प्रतिग्या की है अपनी पुत्री सीता के विवाह के संबंध में जो ये धनुश उठा कर उस पर प्रत्यंचा चढ़ा देगा उसी के साथ सीता का विवाह होगा अनेक राज कुमारों ने प्रयास किया और लज्जित हुए उठाना तो दूर वे इसे हिला तक नहीं सके प्रत्यंचा क्या चढ़ाते विदेहराज का संकेत समझ कर महर्श विश्वामित्र ने राम से कहा उठो वत्स यह धनुष देखो राम ने सिर जुका कर गुरु की आज्या स्विकार की आगे बढ़े पेटी का धक्कन खोल दिया राम ने पहले धनुष देखा फिर महर्श को गुरु का संकेत मिलने पर राम ने वह विशाल धनुष सहज ही उठा लिया यगिशाला में उपस्थित सभी लोग हत प्रभ थे इसकी प्रत्यंचा चड़ादू मुनिवर राम ने पूछा अवश यदियसा कर सकते हो विदेहराज चकित थे राम ने आसानी से धनुष जुकाया उपर से दबा कर प्रत्यंचा खीची दबाव से धनुष बीच से तूट गया उसके दो टुकडे हो गए बच्चों के खिलोने की तरह यगिशाला में सन्नाठा चा गया सब चुप थे एक दूसरे की ओर देख रहे थे सभागार की चुपी महराज जनक ने तोड़ी उनकी खुशी का ठिकाना न था उन्हें सीता के लिए योगिवर मिल गया था उनकी प्रतिग्या पूरी हुई जनक राज ने कहा मुनिवर आपकी अनुमती हो तो मैं महराज दशरत के पास संदेश भेजूं बारात लेकर की तैयारियां होने लगी नगर की प्रसनता चरम पर थी महराज जनक का संदेश मिलते ही अयोध्या में भी खुशी चा गई आनन फानन में बारात तैयार होई हाथी घोडे रथ सेना बारात को मिथिला पहुँचने में पांच दिन लग गए जनकपुरी जगमगा रही थी हर मार्ग पर तोरन द्वार हर जगह फूलों की चादर एक एक कोना सुवासित हर घर के प्रवेश द्वार पर वंदनवार एक एक घर से मंगल गीत मुख्य मार्ग पर दर्शकों की अपार भीड खिर्कियों और छज्जों से जाकती महिलाएं एक नजर राम को देख लें राम सिता की जोड़ी दिख जाए विवाह से ठीक पहले विदेहराज ने महराज दशरत से कहा राजन राम ने मेरी प्रतिग्या पूरी कर बड़ी बेटी सिता को अपना लिया मेरी इच्छा है कि छोटी पुत्री और मिला का विवाह लक्षमण से हो जाए मेरे छोटे भाई कुश द्वज की भी दो पुत्रियां है मांडवी और शृत कीर्ती कृपया उन्हें भरत और शत्रुग्न के लिए स्विकार करें राजा दश्रत ने यह प्रस्ताव ततकाल मान लिया विवाह के बाद बारात कुश दिन जनकपुरी में रुकी बाराती बहूँ को लेकर अयोध्या लोटे तो रानियों ने पुत्र वधूँ की आरती उतारी स्त्रियों ने फूल बरसाए शंक ध्वनी से गलियां गोंज उठी यह आनंदोस्व लगातार कई दिनों तक चलता रहा इससे आगे की कथा अगले वीडियो में यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखेगा इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सबस्काइब नहीं किया है तो सबस्काइब कर लीजिए धन्यवाद